ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube channel Jiwan Jine ki Kla में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से शकुन शास्त्र के अकॉर्डिंग गाय से जुड़े हुए शकुन और अपशकुन के संबंध में भविष्य में होने वाली घटनाओं को कई माध्यमों से जाना जा सकता है, जिसमें से एक महत्वपूर्ण और सरल माध्यम होता है पशु पक्षी, यानी कि गाय भी उनमें से एक है। गाय हिंदू धर्म में पूजनीय है। शकुन शास्त्र के अकॉर्डिंग सफर पर जाते समय गाय अपनी हरकतों से हमें भविष्य में होने वाली घटनाओं के संकेत देती हैं। हालांकि अब शहरों में गाय पालने जैसे काम नहीं हो पाते हैं या गाय का दिखना भी मुश्किल होता है। ऐसे में ये संकेत कारगर नहीं लगते हैं। ऋषियों द्वारा ये संकेत तब बताए गए थे जब परिस्थितियां बहुत अलग थीं। फिर भी अगर हमें सफ़र पर निकलते समय गाय दिखती है तो उससे हम कुछ बातों का अंदाज़ा जरूर लगा सकते हैं। तो आइए जानते हैं गाय से जुड़े हुए शकुन और अपशकुन के संबंध में। सफ़र करते समय यदि बाईं ओर से गाय की आवाज़ सुनाई दे तो यह शुभ माना जाता है। रात के समय अगर गाय हुंकार भरती है या पुकारती है तो यह भी शुभ शकुन माना जाता है। इसके उल्टा अगर किसी को गाय आधी रात में रमभाती या रोती हुई दिखाई दे तो सफ़र में डराने वाली परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। यात्रा पर जा रहे व्यक्ति को गाय अपने खुरों से जमीन खुरचती दिखाई दे तो आने वाले समय में उसे बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। अगर यात्रा पर जाते समय गाय रोती हुई दिखाई दे तो यात्री को मृत्यु के समान कष्ट होने की आशंका रहती है। यात्री को गाय अपने बछड़े से मिलने के लिए रंभाती दिखाई दे तो उसकी सभी इच्छाएं पूरी होने के योग बनते हैं। जब गाय के ऊपर बहुत सारी मक्खियां बैठी हुई दिखाई दें तो अच्छी वर्षा होने की संभावना मानी जाती है। यात्रा करते समय यदि किसी व्यक्ति को दोनों ओर भैंस दिखाई दे तो यात्री की मृत्यु होने का भय रहता है। यदि किसी व्यक्ति को सांड अपनी बाईं ओर से दाहिनी ओर जाता हुआ दिखाई दे तो यह शुभ शकुन माना जाता है। यदि किसी व्यक्ति को यात्रा पर जाते समय सांड अपने सींग या खुर से जमीन खोदता हुआ दिखाई दे तो यह भी शुभ शकुन माना जाता है। तो इस प्रकार से ये शुभ और अशुभ होता है जब आपको यात्रा पर जाते समय गाय से रिलेटेड ये हरकतें दिखाई देती हैं या मिलती हैं। तो, तो ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम आप सभी के लिए लेकर के आते रहेंगे। नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए सभी के साथ ताकि अन्य लोगों को भी मिल सके। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।